Welcome back everyone, welcome to civil service study. 53 test complete हो गए थे UPPCS के, यह है टेस्ट नंबर 54, इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में फोकस करने वाले हैं कुछ करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। चंद्रयान थ्री को इसरो द्वारा कब लॉन्च किया जाएगा? देखिए तीसरा होगा ये हमारा, पहला सफल था, दूसरा असफल हो गया था और तीसरा प्रयास है ये चंद्रयान थ्री दक्षिणी ध्रुव पर। कब? 2020 तो अब चली जाएगी कुछ दिन बाद, ठीक है। तो अगले वर्ष के शुरुआत में इसको लॉन्च करेंगे, तो बी एस का आंसर 2021 में। तो देखिए भारत ने चंद्रयान थ्री नामक एक नए चंद्र मिशन की योजना बनाई है और इसे वर्ष 2021 में, 21 की शुरुआत में जो है लॉन्च किए जाने की संभावना है। क्वेश्चन नंबर टू है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक को निम्नलिखित संस्था द्वारा संयुक्त रूप से प्रकाशित किया जाता है, इनमें से कौन सा उसमें शामिल नहीं है? German Watch, New Climate Institute, Climate Action Network, United Nation Environment Programme. देखिए जर्मन वॉच है, न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क है, लेकिन यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी U N E P, United Nation Environment Programme नहीं है, तो डी है इसका आंसर। देखिए जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक को German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के द्वारा वर्ष 2005 से वार्षिक आधार पर प्रकाशित किया जाता है, मतलब एनुअली हर साल। और दसवें स्थान पर भारत है इस बार, पिछले साल जो है नौवें स्थान पर था भारत, यानी टॉप टेन में है। हाल ही में जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत को दसवां स्थान प्राप्त हुआ है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और और सारे ऑप्शन नहीं दें लेकिन जर्मन वॉच देंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। किस भारतीय उद्यमी को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के Young Champions of the Earth का विजेता घोषित किया गया है? किस भारतीय उद्यमी को? विद्युत मोहन को, मुकेश अंबानी को, नानाजी देशमुख को या फिर अक्कितम अच्युतम नंबूदरी, ये नाम आपने सुना होगा। तो अक्कितम अच्युतम नंबूदरी तो है नहीं, ना ही नानाजी देशमुख है, ना ही है मुकेश अंबानी। इसका उत्तर है विद्युत मोहन। तो भारतीय उद्यमी विद्युत मोहन को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के Young Champions of the Earth का विजेता जो है वो घोषित किया गया है। उनतीस साल के हैं ये। उनतीस वर्षीय भारतीय उद्यमी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एजेंसी द्वारा वैश्विक परिवर्तन निर्माताओं को अभिनव विचारों और महत्वाकांक्षी कार्यवाहियों का उपयोग करके विश्व की कुछ अहम पर्यावरणीय चुनौतियों को सुलझाने में मदद करने के लिए 2020 के प्रतिष्ठित Young Champions of the Earth के सात विजेताओं में से एक हैं ये। और यह पुरस्कार 30 वर्ष से कम आयु के सात उद्यमियों को दिया जाता है। विद्युत मोहन को मिला है ये।
याद रखना, ये है विद्युत मोहन, उनतीस वर्षीय भारतीय उद्यमी। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में सबसे खराब पोजीशन पर है सीरिया, सबसे अंतिम। और भारत की स्थिति क्या है? एक सौ ग्यारहवा। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो देखिए, दुनिया भर में नागरिक, आर्थिक और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के बारे में जानकारी देने वाला मानव स्वतंत्रता सूचकांक यानी ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 जारी किया गया है। इस सूचकांक में भारत को एक सौ बासठ देशों की सूची में एक सौ ग्यारहवें स्थान पर रखा गया है। साल 2019 में भारत को इस सूचकांक में चौरानवे स्थान पर रखा गया था, यानी इस बार पोजीशन ख़राब हो गई है। देखिए, पहले तीन बार पायदान की बात करें तो न्यूजीलैंड है सबसे ऊपर, उसके बाद है स्विट्ज़रलैंड और तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है हांगकांग को। संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन की बात करें तो दोनों इस सूचकांक में सत्रहवें पायदान पर बने हुए हैं। युद्धग्रस्त सीरिया को इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर रखा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत के किस राज्य ने किसानों की आय को दोगुना करने के लिए एक विशेष कार्यक्रम, उस कार्यक्रम का नाम है किसान कल्याण मिशन, शुरू करने की घोषणा की है। और यह जो कार्यक्रम है राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्रों को कवर करेगा और इस मिशन के तहत समूचे राज्य में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। किसान कल्याण मिशन कौन शुरू करेगा? हरियाणा, बिहार, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश? वही शुरू करेगा जिसका एग्ज़ाम है ये, मतलब उत्तर प्रदेश सरकार, डी। तो देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने किसानों की आय को दोगुना करने के लिए एक विशेष कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। उस कार्यक्रम का नाम है किसान कल्याण मिशन। ठीक है, यह जो कार्यक्रम है राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्रों को कवर करेगा और किसान कल्याण मिशन के तहत समूचे राज्य में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इनमें से किसने दिसंबर 2000 में दुनिया भर में बढ़ती प्रवासियों की संख्या को देखते हुए 18 दिसंबर को प्रवासी अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस के रूप में घोषित किया था? यानी 20 बरस हो गए इस बात को, और अभी हाल ही में कल ही की बात है अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया गया। किसने ये किया था? संयुक्त राष्ट्र महासभा ने। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो देखिए, हर साल 18 दिसंबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, कल मनाया गया ये। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दिसंबर सन 2000 में दुनिया भर में बढ़ती प्रवासियों की संख्या को देखते हुए 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस के रूप में घोषित किया था। इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2020 की थीम क्या है? Reimagining human mobility. Reimagining human mobility. Question number सात है, हाल ही में steel authority of India limited यानी सेल को इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा इस्पात क्षेत्र में वर्ष 2020 के लिए प्रतिष्ठित क्या मिला है? गोल्ड पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार। गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार मिला है 2020 का सेल को। अब आपको बताना है कि सेल का मुख्यालय कहाँ पर है।
देखिए मुख्यालय पूछने के लिए तीन चार लाइन जोड़ दी। कहाँ पर है? दिल्ली, मुंबई, लखनऊ, कहाँ पर? ग्रेटर नोएडा, नई दिल्ली में है, ठीक है, सेल का मुख्यालय। तो देखिए steel authority of India limited यानी सेल को इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा इस्पात के क्षेत्र में वर्ष 2020 के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और देखिए कंपनी मतलब सेल जो है लगातार दो वर्षों के लिए इस पुरस्कार की विजेता रहेगी। और क्यों मिला इसको? क्योंकि इसने जो है टिकाऊ और पर्यावरणीय रूप से जिम्मेदार स्टील बनाने के लिए, हाँ, जिम्मेदार स्टील बनाया, इसके लिए जो है उसके सराहनीय प्रदर्शन को दर्शाता है, इसलिए मिला है इसको गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार। और यह पुरस्कार श्रेणी के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कारों में से एक है। तो गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार किसको मिला है? सेल को। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। तो सेल का मुख्यालय है नई दिल्ली में, इंपॉर्टेंट है याद रखना। सेल के अध्यक्ष का नाम क्या है? अनिल कुमार चौधरी वर्तमान में। और सेल की स्थापना कब हुई थी? 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को, 1954। क्वेश्चन नंबर आठ पर आ जाइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े, इंपॉर्टेंट है क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा है और भारत में है, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा, कितना बड़ा? तीस हज़ार मेगावाट क्षमता वाले हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क की आधारशिला रखी है। कहाँ पर रखी है? कोच्चि केरल में नहीं, पुणे महाराष्ट्र में नहीं, उत्तर प्रदेश की ग्रेटर नोएडा में भी नहीं, गुजरात के कच्छ में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के कच्छ जिले में तीस हज़ार मेगावाट क्षमता वाले हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क की आधारशिला रखी है। यह दुनिया का अपनी तरह का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा पार्क होगा, इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। इसके द्वारा भारत में वर्ष 2030 तक के 450 गीगावाट बिजली उत्पादन के लक्ष्य को पूरा करने में अहम भूमिका निभाने की उम्मीद है, ठीक है। 2030 तक हमको कितनी, अगर मेगावाट में नापे तो इसको चार लाख पचास हज़ार मेगावाट यानी 450 गीगावाट बिजली उत्पादन करनी है। और ये मदद करेगा हमको हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क गुजरात के कच्छ का। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। मानव विकास सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गलत है? मानव विकास सूचकांक मानव विकास के तीन मूल मानदंडों, वो मानदंड कौन से हैं? जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय में देशों की औसत उपलब्धि को मापता है। मानव विकास सूचकांक 2020 में नॉर्वे सबसे ऊपर है। नॉर्वे ऊपर है, स्वीडन। मानव विकास सूचकांक में भारत की स्थिति नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान और चीन से बेहतर है। वर्ष 2019 में भारत के सूचकांक में एक सौ उनतीसवें स्थान पर था। वर्ष 2019 में भारत ये के की ज़रूरत नहीं है, यहाँ इस सूचकांक कर देते हैं। वर्ष 2019 में भारत इस सूचकांक में एक सौ उनतीसवें स्थान पर था। तो 20 में कौन से स्थान पर है भारत? एक सौ इकतीसवें स्थान पर, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दो स्थान फिसला है ना, मतलब ख़राब हुआ है, तो कौन सा गलत है इसमें? एक तो पक्का गलत होगा। देखिए इस तरह का स्टेटमेंट जो सी वाला है इसके गलत होने की संभावना सबसे ज़्यादा है, क्योंकि नेपाल भी इन्होंने ऐड कर दिया, बांग्लादेश भी डाल दिया इसमें, पाकिस्तान भी डाल दिया, चीन भी डाल दिया। चलो माना कि पाकिस्तान की स्थिति ख़राब है भारत से, और भारत की स्थिति इससे बेहतर है क्योंकि इसका एक सौ चौवनवा स्थान है, ठीक है। लेकिन चीन, एक बार अगर मैंने एक्सप्लेनेशन आपने पढ़ी होगी दो तीन दिन पहले, तो चीन का थोड़ा बेहतर पोजीशन पर है, शायद चौरासी पचासीवा स्थान है इसका, मतलब सौ से तो नीचे ही है चीन, तो इसी की वजह से गलत हो जाता है ये वाला विकल्प सी वाला, और यही अपना उत्तर है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। बाकी सारे के सारे सही हैं, ए बी भी सही है, डी भी सही है। तो देखिए भारत इस सूचकांक में एक सौ इकतीसवें स्थान पर है। बात करें भूटान की तो एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। बांग्लादेश से भारत की स्थिति अच्छी है क्योंकि वो एक सौ तैंतीसवें स्थान पर, नेपाल से भी अच्छी है, उसका एक सौ बयालीसवां स्थान है। पाकिस्तान बहुत ख़राब है, एक सौ चौवन, इससे भी अच्छी है, ठीक है। अब ब्रिक्स देशों की बात करें तो ब्रिक्स समूह में जो है मानव विकास सूचकांक में बावनवें स्थान पर ब्राज़ील है, हाँ रूस जो है वो बावनवें स्थान पर है, और जो ब्राज़ील है वो है चौरासीवें स्थान पर, चीन पचासीवें स्थान पर है। मतलब चीन, ब्राज़ील और ये रूस जो है भारत से कहीं ज़्यादा अच्छी, मतलब बेहतर पायदान पर है, इसलिए गलत हो जाए हो जाता है ये वाला सी वाला स्टेटमेंट। बाकी नॉर्वे का प्रथम स्थान ये सही है। 2020 में भारत का एक सौ इकतीसवां स्थान पर और 2019 में था, मतलब पिछले साल एक सौ उनतीसवें स्थान पर। दो पायदान खराब हुआ है, फिसला है, मतलब फिसलने का मतलब बिगड़ गई हालत। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। यूनेस्को ने बांग्लादेश के प्रस्ताव को अपनाते हुए बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की है। इसका प्रथम पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया जाएगा? यानी बंगबंधु अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार अब से एग्जाम में पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल प्राइज़, देखिए बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान इंटरनेशनल प्राइज़, ठीक है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आ जाता है पुरस्कार, इंपॉर्टेंट हो जाता है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम का सिरदर्द। तो क्या है इसका उत्तर? प्रधानमंत्री मोदी को नहीं मिला है ये, भारतीय अभिनेता सोनू सूद को भी नहीं मिला है, इथोपिया के प्रधानमंत्री अबी अहमद अली को भी नहीं मिला है। इनमें से कोई भी इसका उत्तर डी हो जाएगा, किसी को नहीं मिला है। तो देखिए यूनेस्को ने बांग्लादेश के प्रस्ताव को अपनाते हुए बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जो है शुरू करने की घोषणा की है। संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के कार्यकारी बोर्ड ने सर्वसम्मति से अपने 210वें सत्र में क्रिएटिव इकोनॉमी के लिए यूनेस्को बांग्लादेश बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार का प्रस्ताव जो है उसको अपनाया है और यह पहला मौका है जब संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी ने बंगबंधु के नाम पर कोई अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू किया है। पचास हज़ार अमेरिकी डॉलर की राशि का यह पुरस्कार दो साल में एक बार दिया जाएगा, ठीक है, दो साल में एक बार दिया जाएगा, हर साल नहीं। कितने हो गए पचास हज़ार अमेरिकी डॉलर? एक डॉलर तो तिहत्तर रुपये लगा लो अभी, यानी एक हज़ार डॉलर में तिहत्तर, साढ़े तिहत्तर हज़ार हो गए, तो छत्तीस लाख कम से कम हो गए, ठीक है। देखिए पहला यूनेस्को बंगबंधु पुरस्कार जो है वो नवंबर 2021 में यूनेस्को की आम सभा के इकतालीसवें सत्र में दिए जाने की तैयारी है, ठीक है। और बांग्लादेश ने अगस्त 2019 में इस प्रस्ताव का, इस पुरस्कार का प्रस्ताव रखा था, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के सामने, और उसने माना है। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर जो है इस पुरस्कार की शुरुआत की है, ठीक है। तो इनमें से किसी को नहीं मिला, उपरोक्त में से कोई नहीं, इसका आंसर है डी। बस आपको याद रखना है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान इंटरनेशनल प्राइज़, ठीक है, यूनेस्को ने बांग्लादेश की तर्ज पर। तो दस प्रश्न थे ये, दस ऐड किए गए थे, इनकी प्रैक्टिस कर लेना एक बार। धन्यवाद। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी था ये चौवन पचपन उस तक पहुँच सकते हो।